तो hello friends, welcome to our channel. चलो आज बात करते हैं अधातु के रासायनिक गुण के बारे में। हम पिछले लेक्चर में अधातु के भौतिक गुण तक एंड कर दिए थे, ठीक है। आज हम रिज्यूम करेंगे अधातु का रासायनिक गुण से, ठीक है। चलो जानते हैं क्या है अधातु का रासायनिक गुण। मूलतः छः होते हैं। क्या है? अधातु ऑक्सीजन संयोग करके ऑक्साइड बनाते हैं, और अधातु का ऑक्साइड क्या होता है? अम्लीय होते हैं, पता है आपको। और धातु का ऑक्साइड भस्मी है, पता है भैया। चलो, अधातु को क्लोरीन के साथ अभिक्रिया करके क्लोराइड बनाते हैं। अधातु जल के साथ कोई अभिक्रिया नहीं करते हैं, ना कि अम्ल के साथ अभिक्रिया करते हैं, ठीक है। अधातु हाइड्रोजन के साथ अभिक्रिया करके हाइड्राइड बनाते हैं, ओके। एंड अधातु ऑक्सीकारक गुण होते हैं, ठीक है, मतलब अधातु ऑक्सीकारक होते हैं जिसका अवकरण होता है, ओके। ऑक्सीकारक किसको बोलते हैं? इसका अवकरण होता है, और अवकारक जिसका ऑक्सीकरण होता है, पता है ना। चलो, तो अब चलते हैं हम धातु और अधातु के बीच अभिक्रिया कैसे होती है उसको जानते हैं। धातु और अधातु अभिक्रिया करके आयनिक यौगिक बनाते हैं, ठीक है। अधातु और अधातु अभिक्रिया करके सहसंयोजक यौगिक बनाते हैं, और धातु और धातु खुद अभिक्रिया कभी नहीं करते, ठीक है। ये दोनों खुद अभिक्रिया कभी नहीं करते हैं, ओके। तो सदृश परमाणु से बने अणु को क्या बोलते हैं हम? तात्विक अणु बोलते हैं। असदृश परमाणु से बने अणु यौगिक अणु कहलाते हैं। सब मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद होना चाहिए आपको, ओके। और एक और डेफिनेशन रह गई क्या, इलेक्ट्रॉनों की इस प्रकार व्यवस्थित करने की प्रवृत्ति जिससे इलेक्ट्रॉनों की मतलब अपनी उसकी उससे बाहत्तम सेल, मतलब अंतिम जो सेल होता है किसी भी तत्व का, उसके बाहत्तम सेल में इलेक्ट्रॉनों की संख्या क्या हो जाए, आठ हो जाए, आठ हो जाए, उसको अष्टक नियम कहते हैं। बात समझ में आ रहा है? तो मान लो कैसे अष्टक नियम आठ हो जाएगा, चलो एग्जाम्पल लेते हैं, ठीक है। सोडियम का, सोडियम का परमाणु संख्या ग्यारह होता है, ठीक है। इसके इलेक्ट्रॉनिक विन्यास जरा सा बोलना तो आपको पता नहीं, मैं जानता हूँ आपको इलेक्ट्रॉनिक विन्यास नहीं पता है, मैं आपको सिखाऊंगा जल्दी, आज ही मैं सिखा सकता हूँ इसी वीडियो में, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। तो देखो one S two, two S two, two P six, three S one. अगर पता है तो देखो, नहीं पता है तो मैं आपको अगले लेक्चर में बताने वाला हूँ, ठीक है। तो ये आपका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है, ओके। तो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास को अच्छी तरह से लिख दो। इसको हम कैसे लिख सकते हैं, एक सेल में दो, आठ और एक, ठीक है। इसका अंतिम सेल में एक है, ये अंतिम सेल है, ये दूसरा, ये पहला, दूसरा, अंतिम, ठीक है। अंतिम सेल में एक इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। तो एक इलेक्ट्रॉन को आठ करना है, तो आप क्या करना चाहोगे? अगर आपके पास एक पॉकेट में आठ चॉकलेट है, अगर आपका तीन लेयर का पॉकेट है, ठीक है, मान लो तीन लेयर का पॉकेट है, पहले लेयर में आपका एक चॉकलेट, दूसरे में आठ, और सबसे लास्ट वाले लेयर में दो चॉकलेट है, और आपको चॉकलेट खाने का मन है, ठीक है। अगर आपको पाँच छः चॉकलेट खाने का मन है, एक चॉकलेट से आपको मन नहीं भरेगा, तो आप क्या चाहोगे?
कि पहला चॉकलेट हम दे देंगे तो हम तो आठ चॉकलेट मेरे को मिल जाएगा, पहला चॉकलेट बस दो सात चॉकलेट और निकालना पड़ेगा, ठीक है। इसीलिए पहला आठ सात चॉकलेट और लेने के बदले हम क्या करते हैं, एक चॉकलेट इसको दे देते हैं, मतलब एक इलेक्ट्रॉन हम त्याग देते हैं, जिससे हमारा अष्टक पूरा हो जाता है, ठीक है। मतलब जित हम चाहेंगे कि जितना कम से कम हमारा पैसा खर्च होए, कि हमारा को चॉकलेट भी ज़्यादा मिले और पैसा भी कम खर्च होए, इसलिए सात चॉकलेट लेने के लिए आठ आठ ना पड़ेगा पूरे ना भैया, सात इलेक्ट्रॉन को चाहिए जिससे हम आठ ऑक्टेट हमको मेरा हो जाए, ठीक है। उससे अच्छा तो हम एक दान कर देंगे तो आठ मेरा पहले से ही है, एक दान कर देंगे मेरा अंतिम सेल में आठ हो जाएगा, ठीक है। इसलिए हम एक इसको किसी को किसी यौगिक तत्व को दान करके उसके साथ यौगिक बना लेते हैं और आपका ऑक्टेट बन जाता है, अष्टक बन जाता है, ठीक है। बात समझ में आ रही? तो इस तरह से हम यौगिक बनता है हमारा, ठीक है। तो इसके यौगिक के बारे में तो पढ़ेंगे बाद में हम सहसंयोजक यौगिक में, ठीक है। कॉपी करने का मैंने कॉपी कॉपी कर लेना, तो सहसंयोजक पढ़ेंगे, ठीक है। इसको कॉपी करो, हम और आगे बढ़ते हैं। तो चलो फ्रेंड्स, देखो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास हम शुरू कर ही देते हैं आज, ठीक है। आज हमारा अच्छा टाइम है। तो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास को हम इंग्लिश में क्या बोलते हैं, सबसे पहले आप ये जानो। इलेक्ट्रॉनिक विन्यास को हम इंग्लिश में बोलते हैं इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। क्या बोलते हैं हम? इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, ओके, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता क्या है, चलो बात करते हैं। तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हम जानने से पहले हमको एक टेबल हमको याद होना चाहिए। क्या टेबल है, देखो यही, ये टेबल आपको याद होना चाहिए। अगर आप इसको हम डिराइव करने आपको बताऊंगा कि ये कैसे टेबल बना तो आपको सालों लग जाएंगे, अरे आप नहीं सीख पाओगे। मैं एक्चुअली सीरियस बात बता रहा हूँ, ठीक है। अगर आप इलेवन ट्वेल्व के स्टूडेंट होते तो आप सीख जाते हैं आराम से, मैं सिखा भी देता। क्यों आप नहीं सीख पाओगे? अरे बहुत झंझट होता है, तीर मारो, ये करो वो करो, आप उससे अच्छा याद कर लोगे बढ़िया रहेगा। टेंथ के स्टूडेंट हो, उतना तीर मारो वो मारो, आप सोचोगे तीर मार के भी एग्जाम बना लूँगा, तो टाइम बहुत ज़्यादा लगता है, ठीक है। इसलिए आप याद कर लो, ओके। इलेवन ट्वेल्थ स्टूडेंट को भी याद ही रहता है, उसे भी तीर मारने की जरूरत भी नहीं पड़ेगा, ठीक है। वो तो समझाने के लिए ऐसे टीचर्स बताते हैं। देखो क्या, सब मेरे साथ पढ़ना, ठीक है। One S two, two S two, two P six, three S two, three P six, four S two, three D ten, four P six. ऐसे याद नहीं हो रहा तो ऐसे याद करो। देखो पहले वन लिखो, टू, दो बार तीन, दो, तीन बार तीन, चार, फिर तीन, फिर चार, याद हो जाएगा। एक, फिर दो बार दो, फिर तीन बार तीन, दो बार तीन, फिर चार तीन चार, ये, ये नंबर याद हो गया। नंबर का क्या करना है, एस बैठाओ, फिर यहाँ पर एस बैठा दो, दो एस, फिर एक पी, फिर एस, फिर एक पी, फिर एस, फिर डी, फिर पी, याद होगा। S S P S P S D P, ठीक है। उसके बाद एक पे दो, फिर दो, फिर चार, चार नहीं छः, सॉरी, छः, फिर दो छः, ठीक है, दो दस छः, याद हो गया? तो बन गया टेबल। इसके बाद में टेबल होता है four P six five S two, ठीक है, लेकिन उतना आपको काम में नहीं आएगा, ओके। तो ऐसा करने के बाद याद कर लेना, ठीक है, याद हो जाएगा। तो चलो अब सिखाते हैं कैसे बनता है। तो एग्जाम्पल लेना शुरू करते हैं। पहला example M G. M G का परमाणु संख्या क्या होता है? क्या मैं बोला? परमाणु संख्या बता क्या होता है, सोच के बताना। बारह, ठीक है, मैं परमाणु संख्या बारह होता है। मैं आपको सिखा दूंगा परमाणु संख्या भी क्या होता है, अभी ये सिर्फ लिखते जाओ, ठीक है। तो परमाणु संख्या लिख ही लो, hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulphur, chlorine, argon, potassium, calcium, scandium, titanium, vanadium, छोड़ो यहाँ तक रहने दो, कैल्शियम तक, ठीक है, इतना ही जानो। उसके बाद मैं आपको आवर्त सारणी में अच्छा डिटेल में बताऊंगा। हाइड्रोजन का वन होता है, हीलियम का दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, देखो मैग्नीशियम का बारह आ गया ना, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस एंड लास्ट बीस। ये आ गया आपका परमाणु संख्या। क्या है? परमाणु क्रमांक इसको बोलते हैं, ठीक है, परमाणु क्रमांक भी इसको बोलते हैं। याद कर लो, अभी रट जाना भैया, इसको रट जाना, इसके आगे अब आपको रटना है, लेकिन मैं बाद में बताऊंगा, तो इसको पहले रट जाना, ठीक है। Hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulphur, chlorine, argon, potassium, calcium. अगर याद नहीं है कि इसको हाइड्रोजन बोलते हैं, इसको लिथियम, आपकी किताब में दिया हुआ है। कोई भी एनसीईआरटी देखो, भारती भवन देखो, ठीक है, उसका किताब में दिया हुआ है, आप यहाँ से रट लोगे, ठीक है। मैं आपको लिख के दे दिया सिर्फ। चलो, मैग्नीशियम का परमाणु संख्या बारह, ठीक है। तो ये जो ऊपर में आपको दिख रहा है ये इलेक्ट्रॉनों की संख्या है, ठीक है। ऊपर में जो दो चार दस लिखा हुआ है ये इलेक्ट्रॉनों की संख्या है, और एमजी का इलेक्ट्रॉन परमाणु संख्या मतलब इलेक्ट्रॉनों की संख्या बारह है, ठीक है। तो बारह है ना, तो ऊपर वाला आपको बारह पुराना है, तो लिखो वन एस टू, ठीक है, टू एस टू, अभी कितना पूरा है बता, दो दो चार ही ना पूरा ऊपर वाला, टू पी सिक्स, अब कितना पूरा, दो चार छः दस, दस हो गया, थ्री एस टू कितना हो गया, दो दो चार छः छः दस, दोबारा बारह हो गया, एम जी का बारह, बस यही उसका परमा, ये इलेक्ट्रॉनिक विन्यास। एम जी का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास आप लिख लिए भैया, हो गया इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, इतना आसान है। उसके बाद आपको सिर्फ क्या करना है, जो पहला समूह है उसका इलेक्ट्रॉन का गिन लो। ये पहला समूह है तो मैं समूह लिख दिया पहला, दूसरा समूह, तीसरा, चौथा समूह। मतलब एक वाला समूह में कितना इलेक्ट्रॉन? दो तो दो लिखो। दो वाला समूह में कितना इलेक्ट्रॉन? दो वाले समूह में, दो दो वाले समूह में छः दो आठ इलेक्ट्रॉन तो आठ लिखो। तीसरे समूह में दो इलेक्ट्रॉन तो दो लिख दो। बस इलेक्ट्रॉनिक विन्यास आ गया, दो आठ दो। ठीक है, ये इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है। बात समझ में आ रहा है? और आपसे अगर कोई कोई पूछेगा अंतिम कक्षा का इलेक्ट्रॉन, अंतिम कक्षा का इलेक्ट्रॉन दो है। देखो अंतिम कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन है, पहली कक्षा में दो है, ठीक है, बात समझ आ रही है? तो ऐसा भी इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिख सकते हो। लिख लोगे अब अच्छा से। एक और मैं बता देता हूँ, इसको कॉपी करो, एक और बताऊंगा, फिर आपका होमवर्क होगा ये तीसों जितना आपको मैं लिख के दिया हूँ सबका आपको सॉल्व करके आना है, ठीक है। एक मैं बता देता हूँ, इसको कॉपी कर लेना, हो गया। चलो अब किसका बताऊँ मैं? ऑक्सीजन, नाइट्रोजन बता, उधर बता दो, क्लोरीन, सल्फर, चलो फास्फोरस बनाता हूँ, ठीक है। फास्फोरस का परमाणु संख्या पंद्रह गिवन है आपको, ठीक है। तो चलो लिखो, वन एस टू दो, two S two, two P six, कितना हो गया? छः दो आठ दो दस, दस से भी हुआ, पंद्रह हमको चाहिए। थ्री एस टू बारह, थ्री पी सिक्स कितना हो गिनो अच्छा से, one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, सही है। दो दो चार छः दस, दो बारह छः अठारह, अठारह हो गया, हमको चाहिए कितना? पंद्रह। कैसे कम है? तो जो अंतिम वाले में लिखे हो उसमें तीन कमा दो, कितना कमाना है? तीन कमाना है ना, तीन हमको कम कर देना है, तो तीन कम कर दो, छः से तीन कर दो। अब गिनो, दो चार छः दस, दो बारह तीन पंद्रह, हो गया पंद्रह, बस बन गया पर इलेक्ट्रॉनिक विन्यास। अब घर बना दो, एक घर में कितना है? देखो घर बन गया, घर जैसे हम बनाया था घर बना दिया है, और एक घर में कितना है? दो, दूसरे घर में आठ, तीसरे घर में पाँच, बस आ गया आंसर। और पाँच क्या है? अंतिम कक्षा का इलेक्ट्रॉन है, लास्ट कक्षा का इलेक्ट्रॉन, ठीक है, बात समझ आए? जो लास्ट कक्षा का इलेक्ट्रॉन उसको हम क्या बोलते हैं? संयोजी इलेक्ट्रॉन बोलते हैं। ये भी आप बात जान ही लो, संयोजी इलेक्ट्रॉन, ये इलेक्ट्रॉन का साइन है, इसको हम इलेक्ट्रॉन को ऐसे लिखते हैं, ठीक है, इसको हम क्या बोलते हैं? इलेक्ट्रॉन, संयोजी इलेक्ट्रॉन, ठीक है। तो पांच आपका संयोजी इलेक्ट्रॉन आ गया, बात समझ में आ रहा है? इसको नोट करो। अब हमारा इलेक्ट्रॉनिक विन्यास समाप्त हो गया, बात समझ में आ रही है। अब आपको होमवर्क क्या है? टोटल जितना मैं लिखा हूँ इसको याद करना है परमाणु क्रमांक, और इसको बना के लाना है इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, ठीक है। इसको कॉपी करो, हम और आगे बढ़ते हैं। तो चलो फिर से बात करते हैं धनायन और ऋणायन के बारे में। धनायन और ऋणायन होते क्या हैं? धनाविष्ट या ऋणाविष्ट परमाणु आयन कहलाते हैं, पता है आपको। तो धनाविष्ट आयन धनायन कहलाते हैं, ऋणाविष्ट आयन ऋणायन, ठीक है। तो धनायन की विशेषताएं क्या क्या है? किसी धनायन में अपने मूल परमाणु से कम इलेक्ट्रॉन होते हैं। धनायन पर धनावेश होता है। किसी परमाणु के धनायन में परिवर्तित हो के परमाणु संख्या अपरिवर्तित रहती है, ठीक है। मतलब कोई पर, परमाणु मतलब परमाणु संख्या अपरिवर्तित है, मानो सोडियम परमाणु धनायन में परिवर्तित हो गया, एन ए प्लस में परिवर्तित हो गया, ठीक है। तो इसका परमाणु संख्या परिवर्तित रहेगा, जैसे और एम जी, एम जी धनायन में परिवर्तित हो गया, एम जी टू प्लस, इसका परमाणु संख्या अपरिवर्तित रहता है, ओके। धनायन का आकार उसके मूल परमाणु का आकार से छोटा होता है, ठीक है। धातु परमाणु से धनायन बनाता है, पता चल गया। तो इसको कॉपी करो, हम चलते हैं ऋणायन की विशेषताएं क्या क्या है उस पर बात करते हैं, ठीक है, नोट कर लो। तो चलो फिर से बात करते हैं ऋणायन की विशेषताएं क्या क्या है, ठीक है। देखो क्या है, ऋणायन में अपने मूल परमाणु से अधिक इलेक्ट्रॉन होते हैं, ऋणायन पर ऋणावेश होता है, ऋणायन में परिवर्तित होने पर उसकी परमाणु संख्या परिवर्तित रहती है, पता है आपको। ऋणायन का आकार मूल परमाणु का आकार से बड़ा होता है, बड़ा होगा ना भैया, ऋणायन से इलेक्ट्रॉन की संख्या बढ़ जाती है तो आकार भी बड़ा हो जाता है, ठीक है। ऋणायन के गुण मूल परमाणु के गुण से भिन्न होते हैं, ठीक है। तो चलो विद्युत धनात्मक विद्युत ऋणात्मक के बारे में आपको बता चुका हूँ मैं पहले पीछे पहले ही पिछले लेक्चर में, ठीक है, कि विद्युत धनात्मक क्या होते हैं, जो आसानी से इलेक्ट्रॉन त्याग कर देते हैं, विद्युत ऋणात्मक क्या होता है, जो आसानी से इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर सकते हैं, ओके। तो उच्च विद्युत धनात्मक वर्ग क्या होता है, वर्ग एक होता है आवर्त सारणी में, और उच्च विद्युत ऋणात्मक वर्ग कोई पूछा तो वर्ग सत्रह होता है। बात समझ में आ रही है, ये आपको याद होना चाहिए, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, अगले लेक्चर में बात करेंगे रासायनिक बंधन के बारे में। तो आज के लिए इतना ही, पढ़ाई करते रहिए, ऑल द वेरी बेस्ट.